Welcome friends, जैसा कि वादे के अनुसार मैंने आपको सूचना दी थी कि अब हम लोग अपने USAT को ऑनलाइन आपसे जोड़ने वाले हैं। तो आज टेस्ट हुआ है और मेरे विद्यार्थी मेरे सामने हैं, मैं उनको डिस्कस करने जा रहा हूँ। मैंने आपसे कहा था कि आप हमें सूचना देंगे कि आप जुड़ना चाहते हैं तो अपना नाम, अपने शहर का नाम लिख कर भेजेंगे। अभी तक कुछ आया नहीं है। बहरहाल मैं अपना काम शुरू कर रहा हूँ। आपको अगर ये सेशन देख के इंटरेस्टिंग लगे और आपको लगता है कि आपको फ़ायदेमंद है तो इन बच्चों के साथ आप भी जुड़ सकते हैं। तो आप लोग तैयार हैं? चलिए, तो ये जो क्वेश्चन का, जो पेपर का जो फॉर्मेट है, इसकी शुरुआत वर्ड पावर से हो रही है, वोकैबुलरी से। तो ज़रा इंस्ट्रक्शन को पढ़ लीजिए। और चूँकि ऑनलाइन के फॉर्मेट में जब से परीक्षा शुरू हुई है तो फिर यहाँ पर हर क्वेश्चन का अलग इंस्ट्रक्शन और हर क्वेश्चन का नेचर भी अलग हो जाता है। ठीक है, तो पहले इसको पढ़िए कि in the following questions out of the four alternatives choose the word which best expresses the meaning of the given word and mark it in the answer sheet. So look at here, expresses, expresses the meaning of the given word, best expresses. इसका मतलब कि सिनोनिम्स पूछ रहा है ना। और ये जो शब्द है, अब इसकी महिमा क्या कही जाए, हमें लगता है कि इसने हजार, डेढ़ हजार, दो हजार बार तो अपने आप को रिपीट ही किया होगा। जो पेनेसिया शब्द है, इसका सिनोनिम्स चुनना है। तो ये जो शब्द है, इस शब्द में देखिए जो पहला शब्द है वो है पैन। आपने पैन इंडिया सुना होगा, पैन वर्ड सुना होगा। पैन मतलब ऑल, संपूर्ण। पैन इंडिया मतलब संपूर्ण भारत, है ना। इसमें पहला शब्द है पैन। और ये पैन शब्द निकला कहाँ से है? तो ये दोनों के दोनों शब्द लैटिन भाषा से निकला। एक्चुअली इस शब्द का रूट है P A N A K E S, पैनकीज। ठीक, अब इसमें देखिए एक शब्द है पी ए एन, पैन, और दूसरा शब्द है एकीज। ये तो पैन का मतलब होता है ऑल और एकीज का मतलब होता है रेमेडी। रेमेडी मीन्स इलाज करना। ठीक है, बल्कि जब ये जो एकीज है ये मूलतः ग्रीक शब्द से निकला है और ये ओ है, एकॉस, P A N pan, pan means all, और A K O S akos means remedy, मतलब इलाज, अर्थात सबका इलाज करने वाला। हिंदी में आप इसको कह सकते हैं महौषध। क्या कह सकते हैं? महौषध, महाऔषधि, मतलब एक दवा और सबका इलाज। जाहिर सी बात है इसका आंसर क्या होगा? बी, क्योर ऑल। अब इसमें एक प्रेज पूछा है, तो मेरे ख्याल से प्रेज का मतलब आप सबको पता है। अब इसका, इस पर चर्चा करना, प्रेज और पॉइजन, ये तो बड़ा चर्चित है युवा लोगों में। ढेर बोल तो जहर खाई ले ना, तो पॉइजन का मतलब आपको पता ही है, प्रेज का मतलब पता ही है। ये एक शब्द है जो आपके लिए नया है। पहले ये समझ में आ गई बात कि पेनेसिया मीन्स महौषधि, सभी मर्जों का एक इलाज, वो क्या है? पेनेसिया, मतलब क्योर ऑल। और बाकी जो वर्ड आपसे पूछा है वो आप जानते हैं बचपन से, शायद ये आपके लिए नया शब्द हो, शायद, मैं दावा नहीं कर सकता, जब अब मैं ऑनलाइन हूं तो बहुत से लोग होंगे जो जुड़े होंगे। इसको पढ़ते हैं एम्ब्रोसिया। क्या पढ़ते हैं? हाँ, इसको एम्ब्रोसिया मत पढ़िएगा, एम्ब्रोसिया। और ये क्या है? तो ये एक भोजन है, स्पेशल फूड है जो ईश्वर लोग खाते हैं, ईश्वरीय भोजन है। रोमन देवता जिन भोजन को करते थे उसे क्या कहते थे? एम्ब्रोसिया। ये एम्ब्रोसिया मतलब the food of gods. Ambrosia क्या है? The food of God's, ईश्वरीय भोजन। लेकिन आम जीवन में अब कौन सा, वो पुराने जमाने में स्वर्गलोक होता होगा, इंद्र देवता होते होंगे, अब कौन सा ऐसा मामला है? अब एम्ब्रोजिया का प्रयोग हम कहाँ करते हैं? तो इस एम्ब्रोजिया का प्रयोग अमेरिका में उस भोजन के लिए होता है जो खाने के बाद लास्ट में आप लेते हैं ना, in the end of the meal. America वाले एम्ब्रोजिया का प्रयोग उस भोजन के लिए करते हैं, वो स्वीट डिश जो भोजन के अंत में हम लेते हैं। इसको आप डिजर्ट भी कह सकते हैं। शायद आप रेस्टोरेंट में खाने जाते हैं तो वहाँ आप डिजर्ट लेते हैं, लास्ट में जो स्वीट डिश आता है क्या कहते हैं उसको? डिजर्ट। तो डिजर्ट एम्ब्रोजिया का सिनोनिम्स है। हमारे आम जीवन में हम जब यूज करते हैं, जिसको हम डिजर्ट, आप जाते हैं रेस्टोरेंट में गए होंगे खाना खाएं तो लास्ट में वो कुछ आता है पीने के लिए, उसमें डाल वाल के पाइप वाइप कुछ मीठा आप मंगाते हैं ना, तो जो स्वीट डिश खाते हैं खाने के बाद in the end of the food, that is called dessert, and that dessert is also ambrosia in North America. ठीक है, बोले। और बाकी कोई भी चीज जो खाने में थोड़ा मीठा हो, स्वीट डिश हो, उसको एम्ब्रोजिया कहते हैं। तो बेसिकली एम्ब्रोजिया का मतलब फूड ऑफ गॉड्स पुराने जमाने में, आज के जमाने में वो स्वीट डिश जो हम खाने के अंत में लेते हैं उसे एम्ब्रोजिया कहते हैं। Is that clear? तो पहले क्वेश्चन में, अच्छा एक चीज और, हम जब डिजर्ट की बात कर रहे हैं तो यहां देखिए एस डबल है, है ना, ये भी है, इसमें एस सिंगल है, बोले ये क्या है? डेजर्ट। क्या है? पहले तो हाँ साउंड ठीक करिए, क्या है ये? डेजर्ट, रेगिस्तान। और ये है डिजर्ट, मतलब वो भोजन जो हम खाने के अंत में कुछ भी स्वीट डिश या सॉफ्ट ड्रिंक कुछ भी जो लोग लेते हैं, तो ये डिजर्ट है, ये डेजर्ट है। इसको भी डिजर्ट मत पढ़िएगा, लोग उसको होमोफोन्स बना देते हैं। They are yes, यही तो होमोफोन्स है ना, कि देख के गलत पढ़ो और सुन के गलत लिखो, है ना। तो ये डेज, ये डिजर्ट पढ़ेंगे, इसको डेजर्ट पढ़ेंगे। ये रेगिस्तान है और ये भोजन है जो भोजन के अंत में पचाने के लिए हम लोग लेते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए फिर वही कर रहा है कि ऑपोजिट, मैंने कहा ना कि ऑनलाइन जब आए पहले होता था कि आपके पास लगातार चार सिनोनिम्स एंटोनिम्स होते थे, अब देखिए कहानी बदल गई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कह रहा है कि गिवन ऑपोजिट, ये देखें अब ऑपोजिट की बात कर रहा है कि आप इसका ऑपोजिट बताएं, ये अर्थात विलोम। पहले इस शब्द को देखिएगा, डिटेस्ट, डिटेस्ट है ना। तो डिटेस्ट का मतलब होता है टू हेट समबडी और समथिंग, किसी व्यक्ति या वस्तु को हेट, हेट नहीं करना, स्ट्रांगली हेट करना, स्ट्रांगली हेट करना। किसी को आप बहुत ज्यादा घृणा करते हैं तो वो डिटेस्ट है, बोलो रे। और जब आप डिटेस्ट करेंगे क्या करेंगे, उसको क्रिटिसाइज करेंगे, उसकी निंदा करेंगे। To criticise strongly, to hate somebody strongly, that is called detest. Then which word is just opposite? Look at here, adore. दिखा, एडोरेबल, एडोरेशन। एडोर मतलब किसी को आइडलाइज करना, उसकी प्रशंसा करना, ठीक है, उसका सम्मान करना, एडोरेशन। अब देखो एडोर वर्ब है, इसी इससे आप बनाएंगे तो एडोरेशन बनेगा noun, A D O R A T I O N, adoration, सम्मान, इज्जत। और इसी से बनेगा A D O R A B L E, adorable. Adorable क्या है? एडजेक्टिव है। एडोरेशन क्या है? नाउन है। और एडोर क्या है? वर्ब है, जो आपका ऑप्शन है, क्योंकि ये भी वर्ब है, तो वर्ब का एंटोनिम्स या सिनोनिम्स वर्ब ही होगा, है ना। सो डिना, डिटेस्ट मीन्स एडोर, इसका उल्टा मीन्स नहीं, अपोजिट। एडोर मीन्स किसी को प्यार करना, किसी को सम्मान देना, किसी को इज्जत देना, किसी को आइडलाइज करना, है ना। और डिटेस्ट मीन्स किसी की निंदा करना, क्रिटिसाइज करना, उससे घृणा करना। Is that clear? अच्छा, अब तक कितने लोगों ने दोनों सही किया है? वेरी गुड। चलिए अब बाकी वर्ड हैं, तो इस वर्ड की चर्चा मैं करके आप, आपका अपमान नहीं करूंगा। इग्नोर करना, भैया ये आजकल ऐसे शब्द हैं जो युवा पीढ़ी, ये सोशल मीडिया वाली इग्नोर, तो ब्रेकअप, तो हेट, ये सब तो आजकल जो है ना, तो ये इग्नोर आप जान रहे हैं, किसी का अवहेलना करना, ध्यान न देना। डिनाउंस, मुझे लगता है कि पिछले टेस्ट में ये बार बार आता रहता है, तो डिनाउंस का भी वही मतलब होता है, to criticise somebody strongly. So if it would have asked the synonyms of the detest, then answer would have been denounce. ठीक है, डिनाउंस का मतलब टू क्रिटिसाइज समबडी स्ट्रांगली, किसी की ना, खासकर इसलिए कि आप या something, because you don't agree और don't like और you think that this is not correct, this is wrong, आप उससे असहमत हैं, आपको लगता है कि सही नहीं है, तो आप उसकी निंदा करते हैं, तो आप उसको डिनाउंस करते हैं, उसको नीचा दिखाते हैं। ठीक है, और कैस्टिगेट का भी वही मतलब है। कैस्टिगेट मतलब भी किसी क्या करना, निंदा करना, उसका, उसकी, उस, उसको क्रिटिसाइज करना। So castigate, denounce and detest. Even somewhere ignore is also the synonyms of detest. When you ignore somebody, when you don't like them, when you hate them, when you don't agree बोले with them, when you don't agree to with somebody, when you, uh, not like somebody, then you ignore them, you castigate them, you denounce them. So denounce, ignore and castigates are the synonyms of detest. So only one word now we have to mark, that is adore. Clear? Adore means प्यार करना, प्रशंसा करना, इज्जत करना। Detest, denounce, ignore, castigate means निंदा करना, अपमान करना, घृणा करना, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। क्लियर है? आगे बढ़ें, देखिएगा जरा अगला। Four words are given out of which only one word is spelled correctly, and this is ridiculous actually. Two mistakes are here. First one is made by the question bank and second one by my typist. So this question is going to be left. इसको हम लोग छोड़ेंगे क्योंकि आप ध्यान से देखें, एक्चुअली इस क्वेश्चन में अपने विमलेश भैया ने यहाँ पर, अब होगा क्या, टाइपिंग में जब आप लिखते हैं तो जब भैया वो तो गलत पूछ रहा है और आपका जो कंप्यूटर काका है वो गलत को सही करके वहां डाल देता है। मोबाइल में भी देखिए टाइप करते हो, ध्यान ना दोगे ना तो इंग्लिश का अगर हिंदी, हिंदी का इंग्लिश हो जाता है। तो एक्चुअली यहाँ पर इसकी स्पेलिंग H A R R A S S थी और यही गलत थी, इसको सही करना था, लेकिन भैया ने इसको सही टाइप कर दिया। और क्वेश्चन bank वाले ने क्या पूछा है देखिए कि four words are given out of which only one word is spelled correctly, choose the correctly spelled, but all the options are correct. So the question should have been कि चूज द इनकरेक्ट वन। ये क्वेश्चन bank ने गलती की कि उसने टाइपिंग में कि इनकरेक्ट चुनने के बजाय उसने करेक्ट चुनने को कह दिया, पहले तो वहाँ गलती है। और विमलेश बाबू ने टाइप करते समय जो गलत स्पेलिंग थी उसको भी सही टाइप कर दिया। So all the four words are correct here. So this question is going to be left. But आप जान लीजिए ये चारों स्पेलिंग सही हैं। जो सवाल होना चाहिए था इसमें कि कौन सा गलत है, तो किसी एक की स्पेलिंग गलत होनी चाहिए थी। जब मैंने बाद में चेक किया तो क्वेश्चन bank में इसमें डबल आर था, यही आंसर था, लेकिन फिर भी आंसर ना होता क्योंकि वहाँ पर क्या पूछा है कि करेक्टली चुनिए, चुनना क्या था, इनकरेक्टली। तो ये क्वेश्चन bank में और टाइपिस्ट से ही नहीं, आयोग भी ये गलतियाँ करता है। हर क्वेश्चन पेपर में दो चार सवाल क्लेम होते ही होते हैं और बहुत ही भद्दा मजाक होता है। आप इसके लिए भी तैयार रहिए, इसीलिए आपको प्रैक्टिस और टेस्ट देना चाहिए। गुरुजी ईमानदार और अच्छे होंगे तो आपका भला कर देंगे। ठीक है, आगे चला जाए। अब आप चा-, सोच रहे हो इसका, इनकी मीनिंग भी देख लीजिए जब बात हो रही है तो लिख लो। डेबिलिटेट का मतलब होता है to make somebody, somebody's body और माइंड वीकर। डेबिलिटेट, टू मेक, अरे क्या नहीं मान रहे भाई, नहीं जाओगे, चलो ठीक है। टू मेक, मैं डेबिलिटेट क्यों नहीं लिख रहा हूं, टू मेक सम बडीज, आप सुन के भी स्पेलिंग लिखने की कोशिश करिएगा, बडीज बॉडी और माइंड वीकर। डेबिलिटेट करना, किसी को कमजोर बनाना, उसको इस तरह से उससे बातें करना कि वो मेंटली या फिजिकली वो कमजोर होता चला जाए ना। बट this word, आप किसी को इतना मतलब उसको टॉर्चर करें, उसको हैरेस करें कि वो मेंटली और फिजिकली खाना ना दें, मेंटली और फिजिकली वो वीक हो जाए ताकि आपका मुकाबला ना कर सके, उसको हताश करना, निराश करना, फ्रस्ट्रेट करना, हैरेस करना डेबिलिटेट है। But this word is frequently used in our own world, today's world, worldwide, to debilitate a country, to debilitate an institution, an organization. For example, debilitate. For example, this sentence is very frequent in India that the present Indian government is debilitating constitution.
ना, जुडिशरी, पार्लियामेंट, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये परम प्रिय वाक्य है विपक्ष का, सही गलत अपनी जगह पे है। नहीं, आप सुनते रहते हैं कि संविधान को कमजोर किया जा रहा है, तो पार्लियामेंट को कमजोर किया जा रहा है, तो संसद को कमजोर किया, देश को बेचा जा रहा है, देश डूब रहा है। So this present government is debilitating the country. तो टू डेबिलिटेट अ कंट्री, किसी देश को कमजोर करना, जैसे अपना पड़ोसी देश डेबिलिटेट होता चला जा रहा है, आटा भी वहां पांच सौ रुपये किलो बिक रहे हैं ना। खैर ये परिस्थितियां हैं, इसको आप ऐसे नहीं कह सकते। देश दुनिया में हर जगह सुख और दुख आते हैं, है ना। हम लोग भी तो दो सौ किलो रुपये टमाटर खा लिए, वो अलग बात है, इसलिए इस पर चर्चा नहीं होनी चाहिए। वर्ड पे आइए, किसी भी राष्ट्र और देश को अपमानित करने का हक हम लोग को नहीं है। हो सकता है ये video उस देश तक भी जाए, वहाँ के लोग भी देखें, तो उन्हें दुखी करने का अधिकार हम लोगों को नहीं है और नहीं अपमानित करने का। तो debilitate means to make somebody's और माइंड और body weaker and you can use for an organization और कंट्री, कुछ भी जिसको आप कमजोर कर रहे हैं ना, उसको डेबिलिटेट करते हैं, ठीक है। और impeccable means free of error, free of mistakes, जिसमें गलती की कोई संभावना नहीं है, वो इंपेकेबल है ना। बोलो हाँ, विदाउट मिस्टेक और फॉल्ट, इंपेकेबल, विदाउट ना मिस्टेक्स, मिस्टेक और फॉल्ट, जिसमें कोई त्रुटि ना हो, कोई गलती ना, F A U L T, कोई गलती ना हो, कोई त्रुटि ना हो, क्या है? इंपेकेबल है। बोलो रे हाँ, चलो अच्छा, डेबिलिटेट को आप जब लिख रहे थे तो इसका सिनोनिम्स आप कह सकते हैं कि मतलब डिप्लीट करना, जैसे डिप्लीशन ऑफ ओजोन लेयर हो रहा है आजकल ना, हाँ, तो डिप्लीट करना आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। और इसको आप डिप्रेस करना भी कह सकते हैं, D E P R E S S. मैं डेबिलिटेट का सिनोनिम्स लिखा हूँ, डिप्लीट, डिप्रेस, डैमेज, एग्जॉस्ट, कुछ भी कह सकते हैं। Damage, D A M M M A G, damage, या ई एक्स, ये एक्स है, ई एक्स एच, तो जगह कम होने के चलते और मैं इन चीज़ों को ये मिटा क्यों नहीं रहा है, मिटा दो भाई। हाँ देखो, डिप्लीट, डिप्रेस, डैमेज या E E X H A U S T, exhaust, ये सब क्या हैं? सिनोनिम्स हैं किसके? डेबिलिटेट ना, डेबिलिटेट के, ठीक। और इम्पेकेबल मीन्स विदाउट मिस्टेक और फॉल्ट, एकदम अप टू डेट, जिसमें कोई गलती नहीं है, ठीक है।
बोले अच्छा जी। और इनकलकेट का मतलब to cause somebody to learn and obey ideas, moral principles etcetera. ये बड़ा कमाल की चीज है। So your teacher, every teacher inculcate you to become a good person, a knowledgeable person, a successful citizen of India. वो इनकलकेट करना है। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो मैं आपको क्या कर रहा हूं, इनकलकेट कर रहा हूं, ठीक है। तो inculcate means to make somebody learn what, what kind of learning, principles, morals, ideas to become a good person. लिख लो, inculcate means to make learn somebody ना, new ideas, principles, morals etcetera, ठीक है। चलिए, और हैरेस का मतलब आपको पता ही है ना, ये जो डिबिलिटेट है इसको आप हैरेस के समान मान सकते हैं, किसी का मानसिक और शारीरिक शोषण करना, प्रताड़ित करना हैरेसमेंट है। आगे चला जाए, देखिएगा जरा नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इसमें क्या पूछ रहा है कि in the following questions the sentences given with blanks are to be filled. अब देखिए फिलर्स हैं, अब फिलर्स में आपको देखिए व्हाट अ हॉलीडे, देखिए यहां पर एक्सक्लेमेशन का मार्क है, है ना, यहां पर है, एक्सक्लेमेशन का मार्क है, है। अब ये कह रहा है ऑप्शंस क्या क्या हैं, तो मोमेंटस, देखिए मोमेंटस, मेमोरेबल, मोमेंटरी और इमॉर्टल। पहले तो इनका मतलब देखिए अपने आप। अब मोमेंट्री मीन्स क्षणिक, ये दोनों एक दूसरे के एंटोनिम्स हैं। इमॉर्टल मीन्स अमर, जो अमर है, सदा के लिए मौजूद है। Which lives forever is immortal. बोलो, जो हमेशा के लिए इस धरती पर है वो क्या है, इमॉर्टल है। और मोमेंट्री जो क्षणिक है, lives for a short time, दोनों एक दूसरे के एंटोनिम्स हैं। Momentary means which last for a short time, momentary which last for a short time, बोले ठीक है। और immortal means last L A S T S, last forever, जो हमेशा के लिए रहे, अमर, कभी समाप्त न हो। और momentous means very serious and important, जो बहुत गंभीर मामला हो, बहुत इंपॉर्टेंट हो, खास हो ना, उसे हम क्या कहेंगे? मोमेंटस ना। जैसे, अ, landing the Chandrayaan 3 on the moon was a momentous occasion for India, for Indians, for the world even ना। तो बस क्या गया रे? मेमोरेबल। आप बताओ कि छुट्टी मोमेंटस होगी, मोमेंट्री होगी, इमॉर्टल होगी कि यादगार होगी, जो याद रह जाए ना। तो आंसर क्या होगा? C, memory, ah, sorry B, not this, गड़बड़ बात, ये नहीं। आंसर होगा बी, मेमोरेबल। क्या होगा इसका आंसर? मेमोरेबल, ये वाला आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़े। अच्छा, इसके बाद many important projects have reached the final stage of, कि कई प्रोजेक्ट्स, कई योजनाएँ फाइनल स्टेज पर पहुँच गई हैं। तो फाइनल स्टेज पर पहुँचने का मतलब बंद होगा क्या? फाइनल स्टेज पर पहुँचने का मतलब कि उसको लागू करने के लिए। इसका आंसर होगा डी, इंप्लीमेंटेशन। अब देखो, एकम्प्लिशमेंट का मतलब पूर्ण होना, इनिशिएशन मतलब किसी चीज की शुरुआत करना, प्रारंभ करना, और रेजोल्यूशन मतलब कोई प्रस्ताव पास करना या किसी चीज की शपथ लेना। आप न्यू ईयर पर रेजोल्यूशन लेते हो कि इस साल मैं खूब मन से पढ़ूँगा, एकदम नहीं सोऊँगा, घूमने नहीं जाऊँगा। वो बात दूसरी है कि तीसरे दिन ही वो वादा टूट जाता है। इसलिए करने की तुम कोशिश करना, वादा कभी ना करना। तो रेजोल्यूशन दो चीजें, आप रेजोल्यूशन लेते हैं कि to do something special, I firm decision is resolution. When you take some firm decisions to do something better in your life, that is a resolution. And when a committee, an association or inquiry committee fi-, finds out something and then they announce it or they Suggest it to implement, that is also a resolution. किसी कमेटी में, किसी सभा में, किसी समिति में जो प्रस्ताव पास होते हैं कि इस साल चार नए पुल बनाए जाएं, इस साल prayagraj में हवाई जहाज घर घर भेज दिया जाए, उदाहरण के लिए, तो ये क्या है? रेजोल्यूशन है जो कमेटी ने पास किया। पास आ गया है। तो रेजोल्यूशन मतलब प्रस्ताव पास करना भी होता है और रेजोल्यूशन का मतलब कोई दृढ़ निश्चय करना भी होता है। क्लियर है? तो जाहिर सी बात है यहां पर आंसर होगा इंप्लीमेंट करना मतलब उसको लागू करना। ठीक, तो प्रोजेक्ट अब लागू करने के मोड पर पहुंच गए हैं। और यहां पर देखिएगा जरा, अब भैया ये तो ईजीएस्ट ऑफ द ईजीएस्ट था। मे यू लिव लॉन्ग, इसमें मैं कोई व्याख्या नहीं करूंगा, न यहाँ पे माइट होगा, न शैल होगा, न शुड होगा, ये ऑप्टेटिव सेंटेंस है, दुआ दी जा रही है, तो मे यू लिव लॉन्ग। यहाँ कोई चर्चा करने की जरूरत है क्या? माँ मैं, मेरे बच्चे नहीं कह रहे, आप लोग भी समझ लीजिएगा। यहाँ पर चर्चा, हाँ अगर चर्चा की जरूरत चाहते हैं तो फिर क्लासेस से जुड़िए, पास हैं तो ऑफलाइन में आइए, दूर हैं तो ऑनलाइन में भेंट करिए, लेकिन इसकी चर्चा, इसकी व्याख्या करने की जरूरत मुझे महसूस नहीं हो रही है। ऑब्वियसली आप कि may you live long, may God bless you, ये सब आपने सुना हुआ है। आगे चलें, देखिएगा जरा next question. Next question seven to nine में कह रहा है कि in the following questions one part of the sentences may have an error. आ गया, आ गया रे, मतलब एकमात्र चीज जहां पूरी पढ़ाई हो जाती है, उसके बाद भी आप इस क्षेत्र में कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं, क्योंकि आपको एरर्स पढ़ाए जाते हैं, नाउन्स नहीं पढ़ाए जाते, प्रोनाउंस नहीं पढ़ाए जाते, क्वेश्चंस पढ़ाए जाते हैं। सो, जो मेरे ऑन एयर साथी देख रहे हैं वो भी देखेंगे, मैं कोशिश करूंगा। बाकी यहाँ जो बैठे हैं ये लोग पढ़े हुए हैं तो ये शायद थोड़ा ज़्यादा समझें, आप भी समझिएगा। और अगर मेरी व्याख्या में कहीं कोई कमी दिखती है तो कमेंट बॉक्स जिंदाबाद। आप लोग ना कमेंट करते हैं ना अंगूठा दिखाते हैं, कुछ करते थोड़े हैं आप लोग, तो किया करिए। तारीफ और आलोचना दोनों बराबरी की होनी चाहिए। आप में कमियां दिखे जरूर बताइए, और तारीफ करें या ना करें कमियां जरूर बता दिया करिए, रिक्वेस्ट है आपसे। देखिएगा जरा, कह रहा है कि ईच ऑफ द गर्ल्स, अभी आप बचपन से जानते हैं कि ईच, एवरी, आइदर, नाइदर एटसेट्रा, सब ये सब क्या हैं? प्योर सिंगुलर हैं। क्या है जी? सिंगुलर है।
इनके बाद कभी प्लुरल वर्ब नहीं आती, नाउन भी नहीं आता। तो अब यहाँ पर चूँकि आप इसको देख के शायद कंफ्यूज हुए हो कि अरे यहाँ तो गर्ल्स लिखा है। यस, जाहिर सी बात है कि जब ईच के बाद, आइदर के बाद, नाइदर के बाद हम ऑफ का प्रयोग करते हैं तो आने वाला नाउन प्लुरल हो जाता है। But that noun is not the subject of the sentence. Okay, the subject is that each. This each is a pronoun, distributive pronoun. So when you say or write either of, each of, neither of, in this phrase, the subject is each, the subject is either, the subject is neither, and that is a pronoun and a singular pronoun. So the verb would be always singular. That's why the answer is B. इस हैव की जगह हैज होना चाहिए। आप में से कितने लोगों ने टिक किया? ठीक है, चलो, तो हैज होना चाहिए। और कोई इसमें समस्या तो है नहीं, आगे बढ़ा जाए। देखना भैया, आप लोग भी देखते रहिएगा और सेशन देखने के बाद अपनी राय प्रकट करते रहिएगा, ठीक है। द नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ से देखना, देखिए next question eight, me and my wife were at home last night. मजाक है, बस सीधी सी बात है, इसमें दो गलतियाँ हैं रे। क्या क्या गलतियाँ हैं बताओ?
सर पहले बात मी से शुरू नहीं हो रहा ये।
हाँ, मी से शुरू नहीं होगा, वेरी गुड।
हाँ।
और दूसरी गलती क्या है?
अगर पीछे भी उसको करेंगे तो भी गलत हो जाएगा।
हाँ हाँ,
तो या I and my wife.
I and my, yes, ये आई एंड माई वाइफ कह रहे हैं, ठीक है। तो पहली चीज तो कि मैंने कहा इसमें दो गलतियाँ हैं, है ना। तो अगर आप आई एंड माई वाइफ कहोगे तो भी ये गलत ही होगा। पहली गलती क्या है कि कभी भी ऑब्जेक्टिव केस किसी वर्ब का सब्जेक्ट नहीं हो सकता, ठीक। और दूसरी गलती क्या है कि भैया 231 के नियम की वाट लगा दी गई है। सीखे है ना कि पहले सेकंड पर्सन, तब थर्ड पर्सन, तब फर्स्ट पर्सन। तो यहाँ एक नहीं, दो दो नियमों का उल्लंघन हुआ है। पहली ये वो असल में एक्चुअली समझ नहीं रहे हैं, ये, ये, ये जो, आ, बात आई है कहाँ से आई है? टीवी वालों से। विराट कोहली भैया जो है, me and Anushka, me and Rohit played well, और खूब ताली बजती है। उस ससुरे को ही नहीं पता है कि वो भले तुम स्टार हो, हम लोग तुमको आइडलाइज करते हैं, बहुत प्यार करते हैं, लेकिन तुम गलत अंग्रेजी बोल रहे हो तो ssc नंबर नहीं देगी। और विराट कोहली पे ताली बज सकती है, शाहरुख खान पे ताली बज सकती है, me and my friend wrong है। First thing first, an objective pronoun cannot be the subject of a sentence of a verb. And secondly, when you are Going to use two pronouns or two different subjects, different number and person subject together, the first one should be second person, then third, then first. So what is the, so answer is A. And what is the problem? It should be my wife and I. दो नियमों का उल्लंघन है, एक तो प्रोनाउंस के क्रम का और दूसरा ऑब्जेक्टिव नॉमिनेटिव का। Okay, next one, essay writing is an art that requires many planning on the part. क्या टिक किया आप लोगों ने इसमें? क्या टिक किया था? जल्दी बोलो। बी। क्यों बी टिक किया? बी क्यों? हाँ, प्लानिंग क्या आना चाहिए वहां पे? अच्छा, और कितने लोगों ने बी टिक किया है? हाँ, क्या क्या टिक किया? क्या, what is the problem with B?
Sir जो प्लानिंग है इसके साथ अ लॉट ऑफ आएगा, क्योंकि सर प्लानिंग जो है एक जैसे प्लानिंग के साथ ऐसा मेनी प्लानिंग बनेगा सर, एक प्लान तो एक बनेगा लेकिन उसमें एफर्ट्स बहुत सारे ज़्यादा लगेंगे। अ लॉट ऑफ प्लानिंग मतलब प्लानिंग करने से पहले एफर्ट्स बहुत सारे लगे इस तरीके से, तो यहाँ पे मेनी नहीं आना चाहिए।
इतनी लंबी व्याख्या, इतनी लंबी। पहली चीज तो ये है कि भैया जो प्लानिंग है ये अनकाउंटेबल नाउन है और अनकाउंटेबल नाउन के साथ मेनी का प्रयोग नहीं हो सकता। बी प्रिसाइज। इतनी सारी चीजें, लॉट ऑफ एफर्ट, अरे बाप रे, सीधी बात है, planning is an uncountable noun. Okay, so many का प्रयोग नहीं हो सकता। अब मच का प्रयोग करोगे तो भी गलत हो जाएगा, क्योंकि मच का प्रयोग अफर्मेटिव में नहीं होता। क्यों नहीं बोल रहे हैं? मच का प्रयोग अफर्मेटिव में नहीं होता और अनकाउंटेबल के साथ मेनी नहीं आता। That's why यहां पे a lot of planning, plenty of planning. हाँ
सर यहाँ पे जो the writer है सर, किसी स्पेसिफिक राइटर की बात तो नहीं हो रही सर।
हाँ, बिल्कुल हो रही है। आप भूल रहे हैं कि singular noun with a, an और the can be generic, can be specific. The writer is the person who process society by his writing. क्या किसी एक की बात हो रही है? एक की बात हो रही है? The plus singular noun is specific and generic both. A poet or the poet, maybe one, maybe all. The writer should always try to Improve his writing to convey his message clearly to society. क्या किसी एक राइटर की बात हो रही है? आवाज नहीं आ रही है, तब तो बेसिक ही भूल गए हैं। The plus singular countable noun may be generic और मे बी स्पेसिफिक, यहां पे जेनरिक है, ठीक है। आंसर होगा बी। गलती क्या है, यहां मेनी का प्रयोग नहीं हो सकता क्योंकि प्लानिंग अनकाउंटेबल नाउन है, और मच नहीं आएगा क्योंकि मच अफर्मेटिव में प्रयोग नहीं होता, इसलिए क्या होगा, अ लॉट ऑफ। क्या होगा, क्लियर? आगे बढ़े, देखिएगा next one. In each of the questions four alternatives are given for the idiom phrases. Idiom phrases हैं। अब इडियम फ्रेजेस में जो पहला पूछा है साहब, अब इसको मैं बताऊं तो ये अच्छी बात नहीं होगी, ये आप ही बता दीजिए। कॉट रेड हैंडेड ना, रंगे हाथों पकड़े जाना, हिंदी का भी फ्रेज है ना, एकदम जैसे कन्हैया जी पकड़े गए थे, माखन, हाँ मुँहे में माखन, हाथ हड़िया में, और कहा थन मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, रेड हैंडेड पकड़े गए थे ना। तो इसका आंसर क्या होगा, discovered in the act of doing. आगे को सोचना ही नहीं, बोलो। नेक्स्ट, गेट क्रैशर, ठीक है, इसका प्रयोग किया जाता है बिन बुलाए मेहमान के लिए। किसके लिए? बिन बुलाए मेहमान, ठीक है ना। बोलो जी। अनइनवाइटेड गेस्ट, अतिथि तुम कब जाओगे, ठीक है। आगे से आ जाए, देखना रे। इसके बाद टू एंगल, ये जो एंगल है ना, इसी से, इससे नाउन बनता है साहब। ये ऐसे भी था, चर्चा हुई थी पहले, एक ऐसे था the forgetting, forgetting, उसमें तो उसमें था the angler ना। तो एंगलर का मतलब होता है जो लोग कांटे से मछली मारते हैं, बंसी डाल के पानी में, ए फंसी फंसी फंसी, वो एंगलर है। वो लोग जो किससे, बंसी से, कांटे से मछली मारते हैं। तो टू एंगल का मतलब टू फिश, मछली मारना, मछली पकड़ना, तालाब पे जाके मछली पकड़ना, टू एंगल ना। देखो उल्लू बनाने के लिए भी लिखा है to fish with a net, जाल से नहीं, कांटे से डाल के पकड़ के। फिल्मों में अक्सर दिखाता है हीरो डाला है, डूब रहा है, खींचता है तो उसमें जूता निकलता है, हीरोइन हंस रही है। ऐसे सीन आप देखे होंगे तमाम गानों में ना। तो भैया मछली पकड़ना, ठीक। आगे चला जाए, देखना सही किया है कि नहीं आप लोगों ने। अच्छा आप लोग भी जुड़े रहिएगा, ये नहीं सोचिए कि अपने विद्यार्थियों पर केवल ध्यान दे रहे हैं, आप भी, हम तो हैं आप ही के लिए, ये लोग तो सामने बैठे हैं, मैं ये कर रहा हूं आपके लिए। देखिएगा जरा, Next, out of the four alternatives choose the one which can be substituted for the given word sentences and mark in it the answer sheet. अब यहाँ पर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, अनेक शब्द के एक शब्द। तो भैया ये सड़ा हुआ सवाल है, इतनी बार आ चुका है कि आपको याद हो गया होगा, रट गया होगा, है ना। Favoritism shown by a person in favor of his relatives, nepotism. क्या है? नेपोटिज्म ना, इसमें कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, ठीक ना। अब बाकी जो बचे हैं ये फॉर्मलिज्म, जाहिर सी बात है, मतलब ऐसे रूल्स, मतलब इतना ढेर सारा नियम कानून के जिसके चलते काम करना मुश्किल हो जाए, which makes working, उसको कहते हैं फॉर्मलिज्म ना। बस आ रही है यूजिंग, मतलब ऐसे कानून बना देना, फॉर्मलिज्म का मतलब बहुत ज्यादा नियम कानून की बात करना, फॉर्मल से बना है ऐसे वैसे। खास कर इसका प्रयोग ना जानते हो कहाँ होता है? आर्ट्स में। कहाँ होता है? आर्ट्स में। आर्ट्स में, कल आर्किटेक्चर में स्पेशली फॉर्मलिज्म का प्रयोग होता है कला के क्षेत्र में, संगीत के क्षेत्र में, म्यूजिक के क्षेत्र में। कुछ लोग होते हैं जिनको म्यूजिक की मीनिंग और उसकी डेप्थ के बजाय उसके तरीके, ये राग देखो तुमने ठीक से नहीं लिया, ये देखो यहाँ पे ये कलर ठीक से नहीं बना, मतलब कला में वह विचारधारा जो मीनिंग के बजाय, सेंस के बजाय उसकी तरीकों पर, टेक्निक्स पर ज्यादा जोर देती है। आप लिख लो, आई स्टाइल और मेथड इन आर्ट और म्यूजिक। फॉर्मलिज्म क्या है? अ स्टाइल और मेथड इन आर्ट और म्यूजिक, ठीक है। Even literature, L I T E R A T U R, literature, even science, यहां भी कुछ लोग होते हैं साइंस, ठीक है, that pays more attention, that, हाँ, that pays more attention, इसका ध्यान अधिक होता है किस पर? To the rules and correct arrangements, to the rules and correct. अच्छा, मेरे जो ऑनलाइन साथी हैं, अभी थोड़ा सा मैंने बताया ना, नया नया ड्राइवर होता है तो गाड़ी चलाने में घबराता है, तो मेरी हैंडराइटिंग इससे बहुत अच्छी है, आप पिछली वीडियोस में देखे भी होंगे तमाम। तो अभी थोड़ा सा ये मार्कर मैं साध नहीं पा रहा हूँ।
धीरे धीरे ठीक हो जाऊंगा, सुधर जाऊंगा। तो मैं इसलिए बोल भी रहा हूं कि आप अगर यहां से ठीक से स्पेलिंग्स को ना पिक कर पाएं तो सुन के लिख लीजिएगा ना। To rules and correct arrangements, A R R A N G E M E N T, arrangements ना। Then ठीक है, to deeper inner meaning and feelings, then the inner meaning या मीनिंग्स कर लो, इनर मीनिंग्स एंड फीलिंग्स। भाई संगीत में, कला में बेसिकली क्या होता है, उसमें भाव होते हैं, उसमें अर्थ होता है। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं दुनिया में जो भाव अर्थ के बजाय उसके कलर कॉम्बिनेशन, उसकी टेक्निक, उसके उस पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, राग ताल। भाई बहुत से गायक है, देखिए आप सड़क चल सुनते होंगे, राह चलते भीख मांगने वाले गाते हैं, उस गाने में न राग होती है न ताल होती, लेकिन सुन के आपके कलेजे को जाके लगती है, उसमें भाव है। लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि कला में, संगीत में, साहित्य में भाव से इंपॉर्टेंट है metre, scale, colour combination, technique ना। जो इसको मानते हैं उस परंपरा को क्या कहता है, फॉर्मेलिज्म। क्लियर? रेड टेपिज्म, लाल लाल फीताशाही, जहां पर अधिकारियों का ज्यादा, कानूनों का ज्यादा ना बोलबाला हो, ऐसे कानून बना दो कि काम करना मुश्किल हो जाए, कदम कदम पे ये मत करो, ऐसे मत करो, वैसे मत करो, रेड टेपिज्म है। और ब्यूरोक्रेसी, वह पूरा तंत्र जिसके द्वारा सरकार शासन चलाती है, जो नौकरशाही ना, तो नौकरशाही जो है ब्यूरोक्रेसी है, वह तंत्र जिसके द्वारा सरकार शासन चलाती है, the system of official rules ना, ठीक है, by which a government runs its administration, वो ब्यूरोक्रेसी है। और जहां पर ये ब्यूरोक्रेटिक लोग खूब सारा कानून लाद देते हैं वो रेड टेपिज्म है, ठीक है। रेड टेप मीन्स बहुत ज्यादा कानून व्यवस्था आदि लाद देना ना, लाल फीताशाही। और ब्यूरोक्रेसी मीन्स नौकरशाही। तो नौकरशाही, अब देखिए सरकार कानून लाद दे तो नौकरशाह काम न कर पाए, और नौकरशाह अपने अधिकारियों पर लाद दे तो वो काम न कर पाए, तो क्या हो जाएगा, रेड टेपिज्म। और ये पूरा जो सिस्टम है जिसके द्वारा सरकार, कलेक्टर साहब, तो एसपी साहब, डिप्टी एसपी साहब, तो बीडीओ, ये पूरा ऊपर से जिसकी आप तैयारी करते हैं सिविल सर्विसेज के लिए, वो क्या है, ब्यूरोक्रेसी है। क्लियर है? आगे चलें, देखिएगा। अब देखो इसके बाद a round about way of expression, ये चार के चारों पांचों शब्द आपके नोट्स में हैं। इसका आंसर होगा सी। क्या होगा जी? सी। सरकमलोक्यूशन, गोल गोल, मतलब किसी बात को सीधा करके घुमा घुमा के, बीस तरीके से घुमा के कहना, ये।
ना, मतलब सीधे ना कहना कि ये क्या नाम है, जैसे मान लीजिए कि सड़क पर आप जा रहे हैं, एक पेड़ गिरा हुआ है, दूर से दिखा पेड़ है, तो आप सीधे करके रास्ते पे गया था, कहे अंधेरी रात थी, स्वां स्वां की आवाज आ रही थी, मुझे आगे कोई काला सा साया पड़ा हुआ दिखाई दिया, मैं उसके पास पहुंचा, मुझे लगा कि कोई शेर है या भालू या चिता लेटा हुआ है, तो मैं कहाँ डरता, मैं साहसी आदमी आगे बढ़ा, पास गया तो दिखाई तो पेड़ गिरा हुआ है। एक लाइन में कहते कि भाई अंधेरिया रात रही, अचानक गाड़ी रोक के सामने पेड़ कटा रहा। तो सकल किसी चीज को खासकर नेता जो इसका प्रयोग खूब करते हैं, सीधे नहीं कहते, हर साल वादा करते हैं, चुनाव में जीतते हैं, फिर आते हैं, फिर करते हैं। और लोकेशियस मीन्स जो बातूनी हो, टॉकेटिव, जो बहुत बातें करता हो, लोकेशियस और टॉकेटिव। अब टॉकेटिव से नाउन बन गया टॉकेटिवनेस, बातचीत बहुत ज्यादा करना, ठीक। तो ये दोनों एक चीज है। लोकेशियस, लोकेशियस मीन्स बातूनी, हु स्पीक्स टू मच, बहुत ज्यादा जो बातें करता है। और वर्बोसिटी, तिल का ताड़ बनाना, इतनी छोटी बात को इतना लंबा कहना, using too many words where it it not needed ना, जहां पर कम शब्दों में बात कहना वहां बहुत सारे शब्दों का क्या करना, प्रयोग करना। बोले हाँ, चलिए वर्बोसिटी, ठीक, यूजिंग टू मेनी वर्ड्स, बहुत ज्यादा शब्दों का प्रयोग करना, अनावश्यक शब्दों का प्रयोग, जिसकी आवश्यकता नहीं है उसका प्रयोग करना क्या है, वर्बोसिटी। और ये क्या है, बातचीत करना। और ये है सीधे डायरेक्ट बात करने के बजाय घुमा फिरा के बातें करना, सर्कमलोक्यूशन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए। इसके बाद आ गया आपका पैसेज। हाँ नहीं इधर है कुछ ना, एक और है क्या, फिफ्टीन ना, फिफ्टीन। ये देखिए, सुटेबल और intended for only young persons, juvenile, juvenile, ठीक है। अब देखो यूथफुल मतलब यंग, क्या नहीं बोल रहे हैं, जो युवा है वो क्या है, यूथफुल है, बोलिए। और प्यूरल का मतलब लिख लीजिए, ये जो एडोलेसेंट है, process of developing, developing a child into adult, इसका मतलब होता है किशोर ना, क्या होता है? किशोर। और इसका नाम क्या होगा? A D O L E S C E N C, adolescence, मतलब किशोरावस्था। तो एडोलेसेंस से एडोलेसेंट बना है, बच्चे से युवा होने की जो अवस्था है, चाइल्ड से आप यंग एज में जो जाते हैं उस अवस्था को एडोलेसेंस कहते हैं और उस प्रक्रिया को एडोलेसेंट कहते हैं। ये एडजेक्टिव है और ये नाउन है, ठीक है, बोलो क्लियर है ना? और प्यूरिल मीन्स सिली, देखो प्यूरल, प्यूरल मीन्स सिली। ये क्या है? जो बच्चे अपना गलतियां करते हैं, ठीक है ना, suitable for a child rather than a an adult. Puerile का मतलब suitable for a child rather than an adult, rather than an adult. उसको प्यूरल कहते हैं। मतलब कुछ ऐसा काम, समझिए बात को, आपको ना कि बहुत इट्स अ सिली मिस्टेक, मतलब ऐसी गलती बड़ों को नहीं करना चाहिए, छोट-, छोटे बच्चे कहे तो ठीक है, बच्चे हैं क्या आप? तो जो काम बच्चों के लायक है उसको जब कोई बुजुर्ग करे, कोई वयस्क करे तो क्या है? प्यूरल है ना। चलिए आगे बढ़ें, देखिएगा आंसर टिक करते चल रहे हैं ना भाई, आप लोग भी ध्यान दीजिएगा जो साथी लोग हैं। ये देखो अब यहां पे क्या कह रहा है कि a sentence, a part of the sentence is underlined, four alternatives are given, मतलब सेंटेंस इंप्रूवमेंट। क्लियर है? आइए जरा देखा जाए कि ईच सेल्फ इज यूनिक, हर व्यक्ति विशिष्ट है, खास है, and therefore can not be compared, इसलिए उनके बीच तुलना नहीं हो सकती, अर्थात इनकम्पेरेबल। क्या होगा इसका आंसर? हाँ, अतुलनीय। ठीक है, अब यहां पर देखो इनकम्पेरेबल भी है, इनकम्पेरेबली भी है, तो भैया ये एडवर्ब है, ये एडजेक्टिव है। तो यहाँ पर इस प्रोनाउन की विशेषता बताने के लिए ये जो सेल्फ है प्रोनाउन की, एडवर्ब चाहिए कि एडजेक्टिव चाहिए? एडजेक्टिव चाहिए। हालांकि जिस क्वेश्चन bank से हम लोग सवाल लिया वहां यही आंसर दिया है, आई डोंट नो वाई। बहुत से आंसर ऐसे दिए गए हैं, छोड़िए उनकी चर्चा, क्वेश्चन bank से आंसर लेते समय सावधान रहिएगा। इसका आंसर इनकम्पेरेबल, ठीक, एडजेक्टिव चाहिए, एडवर्ब नहीं। ये नहीं होगा क्योंकि एडवर्ब है, और ये नहीं होगा क्योंकि ये कोई शब्द ही नहीं है और नहीं इंप्रूवमेंट हो नहीं सकता। Shall I sit between you at the correct. अब देखिए तो यहां पर बिटवीन की बजाय बिसाइड, आपके बगल में, हमारे बीच में तो कैसे बैठबा भाई, या तो हमारे गोद में बैठबा या तो हमारे बगल में बैठबा। आंसर बिसाइड, ठीक है, आगे चलें।
No one other reason than poverty is hampering India's progress. तो नो अदर कि नो अदर क्या होता है? नो वन अदर होता है, नो अदर होता है ना। आप पढ़े हैं, इसमें कोई बताने की बात ही नहीं है। No other than, no other boy, no other girl. So यहाँ पे क्या होगा? ये वन नहीं होगा, बात खत्म हो गई। क्लियर? नो अनदर ऐसा कोई फ्रेज ही नहीं होता है, आपको पता ये कभी होता ही नहीं है, ये होता ही नहीं है ना। नन अदर देन होता है, बट यहाँ पे नन अदर देन की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें क्या चाहिए, जब नन अदर आएगा उसके बाद सीधे देन आएगा। He is none other than my uncle, she is none other than my mother. बोलो, तो ये क्यों नहीं होगा? क्योंकि बीच में नाउन आ गया। कोई पूछे क्यों, नन अदर भी तो होता है, कहेगा हाँ, लेकिन उसके बाद सीधे देन आएगा, यहाँ नाउन आया हुआ है, इस नाउन का एडजेक्टिव चाहिए, तो क्या होगा? No other than, no other reason, no other boy, no other girl. आप प्लूरल नाउन का प्रयोग भी कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे is singular verb आई है, इसलिए यहाँ पे नाउन सिंगुलर है। अगर यहाँ आर होता तो ये रीजन हो सकता था। नो अदर के बाद नाउन सिंगुलर भी हो सकता है और प्लूरल भी हो सकता है। तो यहाँ पे नन अदर क्यों नहीं होगा, समझ में आ गया? ये होगा नहीं। और ये क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पर नाउन भी आया हुआ है, तो नन अदर के बाद नाउन नहीं आता है, सीधे then आता है। यहाँ चूंकि नाउन आया है इसलिए नो अदर का प्रयोग हुआ। Is that clear? The custom has took root, भैया हैज आ गया रे, have has, हैज के बाद वर्ब की पास्ट पार्टिसिपल, पक्का ना, इसलिए आंसर ए, टेकन रूट। ठीक बा, चलिए आगे बढ़ा जाए। Twentieth question, we will take care of your children when you are away. मतलब लुक आफ्टर, इसमें सोचना क्या है, हम आप जब घर से बाहर हो तो आपके बच्चे का देखभाल करेंगे, अर्थात उसको उसकी देखभाल करेंगे। तो टेक केयर ऑफ की जगह क्या लिख सकते हैं हम? Look after. इंप्रूव करना है तो इंप्रूवमेंट का मतलब गलत नहीं होता है, उसकी जगह ये शब्द भी आ सकता है। तो टेक केयर ऑफ की जगह look after. Take care of जो करते हैं वो, वो केयर टेकर होते हैं, मतलब लुक आफ्टर करना क्या मतलब कुछ क्षण के लिए उसका देखभाल करना, ठीक है। हाँ आगे चलें, अच्छा देखिएगा, आ जाइए अब। अब पैसेज इज गिवन, आ गया कॉम्प्रिहेंशन। पहले इसको पढ़ डाला जाए कि my brother David was always close to our grandmother. मेरा भाई डेविड मेरी दादी के बहुत करीब था। Both of the shared a love of mother nature and of food that they had grown themselves. उन लोगों के बीच जो बॉन्डिंग थी उसमें वो प्रकृति के द्वारा दी गए उस मातृ प्रेम को, को भी वो शेयर करते थे और उन्होंने अपने बीच एक जो है वो जो नेचर ने जो फ़ूड दिया था उसको भी वो लोग आपस में शेयर करते थे। ठीक, मतलब कहने का मतलब क्या है कि मेरा भाई और मेरी दादी एक दूसरे के बहुत करीब थे, एक दूसरे को बहुत चाहते थे, एक दूसरे को बहुत समझते थे, एक दूसरे से सब, सब कुछ अपनी भावनाएँ शेयर करते थे। ठीक है, देखिए जरा, व्हेनेवर his schedule, मजेदार चीज देखिए, इसको शेड्यूल भी पढ़ सकते हैं, इसको एस्केड्यूल भी पढ़ सकते हैं, इसको सेच्यूल भी पढ़ सकते हैं। इसका एक साउंड सेच्यूल भी है, सेच्यूल एस ना, और एस्केड्यूल और शेड्यूल, आप शेड्यूल ही पढ़िए। ठीक है, व्हेनेवर शेड्यूल परमिटेड, जब भी उसे समय मिलता था, इसका ये मतलब है। अब हमारा शेड्यूल है कि भैया आएँगे संडे को, टेस्ट होगा, चीजें होंगी, अब कोई से मुझे बुलाए तो मैं नहीं जा पाऊँगा, हाँ इसके बाद जा सकता हूँ, या आपका टेस्ट में कहूँ कि भाई आज टेस्ट नहीं होगा, मुझे फ्रेंड के पास जाना है, तो मेरा शेड्यूल मुझे परमिट करेगा तभी मैं जाऊँगा, है ना। Permitted, he would drop in, देखिएगा, he would drop in. अब यहाँ ड्रॉप इन का मतलब है पहुँच जाना। हम जैसे लेटर ड्रॉप करते हैं जाके लेटर बॉक्स में, वैसे किसी के घर पहुँच जाना। अब पहुंचिए और मान लीजिए मुलाकात नहीं हुई तो ये देखिए कहाँ गया, हाँ, ही टू ड्रॉप इन, देखिए for a short visit, for a short visit. यहाँ ड्रॉप इन का मतलब आप लेटर ड्रॉप करते हैं लेटर बॉक्स में, वैसे ही आप और किसी के यहाँ जाते हैं अचानक तो उसको उस फ्रेज के लिए ड्रॉप इन का प्रयोग किया जाता है कि जब भी उसे मौका मिलता तो वो थोड़े समय के लिए ही सही दादी के यहाँ चला जाता था। एंड कप ऑफ कॉफी, और एक कप जाके कॉफी पीता था। One day when he found no one home, he left a chunk of dirt on her porch. एक दिन जब वो गया तो दादी नहीं थी, घर में कोई नहीं था, तो उसने जानबूझकर उनके पोर्च में थोड़ा सा अपने पैरों का कूड़ा छोड़ के चला आया, ये बताने के लिए कि मैं आया था। ठीक है, This started what was later to be known as his calling card. Calling card मतलब विजिटिंग कार्ड, कॉलिंग कार्ड बोले तो विजिटिंग कार्ड। और एक दिन करके आया, उस दिन से ये परंपरा बन गई। जैसे आप अपना विजिटिंग कार्ड छोड़ के आते हो, वैसे ही डेविड जब जाता तो वहाँ पे थोड़ा सा वो उनके पोर्च में वो कूड़ा का ढेर छोड़ाता और इससे दादी समझ जाती थी कि डेविड आया था ना। ये उनका कॉलिंग कार्ड बन गया। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मतलब विजिटिंग कार्ड, अमेरिकन इंग्लिश में तो कॉलिंग कार्ड कहते हैं। ठीक है, Grandmother would come home occasionally and is initially known that Dave had been by when she spotted the chunk of dirt on her porch. और जब भी वो आती थी और अपने पोर्च में वो कूड़े का, डर्ट का, धूल का कण देखती थी तो समझ जाती थी कि डेविड मुझसे मिलने के लिए आया था। Is that clear? ये तो था पैसेज। अच्छा देखिएगा, अभी है, अभी है, आगे बढ़ा जाए। असल में थोड़ा सा इसकी टाइपिंग हम लोग को और ठीक करनी पड़ेगी, है ना। ये देखो आपस में मिल गया है। Although grandmother had a poor upbringing, ये देखो यहां से अपब्रिंगिंग, यद्यपि इन इटली, ध्यान रखिएगा ये दादी की पान गलत चीज में, सॉरी बताए ना, नई गाड़ी है इसलिए आप लोग इरिटेट मत होइएगा वहां बैठे बैठे अपने मोबाइल और लैपटॉप पे। देखिए जरा ये क्या कह रहा है कि although grandmother had a poor upbringing, यहाँ पे ये अपब्रिंगिंग है, पालन पोषण, यूपी है, ये मिक्स हो गया है, सॉरी थोड़ा सा भी। इन इटली, हालांकि दादी जी की जो प्रारंभिक जीवन जो था, बचपन था, वो इटली में बीता था और गरीबी में बीता था। किसमें बीता था? गरीबी में। मतलब उनका, उनका जब जन्म हुआ तो परिवार अमीर नहीं था। She managed to do well in the United States, ये यूनाइटेड स्टेट्स है अमेरिका, लेकिन वहां से वो पहुंची अमेरिका और वहां जाकर उन्होंने खूब अपने आप को आगे बढ़ाया, खूब पैसा कमाया और do well और अमीर बन गई, मतलब एक अच्छी जिंदगी जीने लगी। She was always healthy and independent, हमेशा स्वस्थ और स्वतंत्र विचारों वाली स्त्री थी। And enjoyed a fulfilling life, उन्होंने एक शानदार मस्त जीवन जिया, मतलब कहीं कोई कमी नहीं थी, फुलफिलिंग थी, सब कुछ उनके पास था। Recently she had a stroke, अचानक उनको हार्ट अटैक आया एंड डाइड, और वो नहीं रही। Everyone was saddened by her death, सब लोग उनकी मौत से दुखी थे। डेविड वॉज डिसकॉन्सोलेट, डेविड भी बहुत हताश था, निराश था, दुखी था, सैड था। His life long friend was now gone, क्योंकि उसकी जिंदगी की सबसे अच्छी दोस्त, जीवन भर की कमाई थी दादी जी, उनके, उसको लगा था कि जब तक मैं रहूंगा मेरी दादी मेरे पास रहेंगी, अब वो दुनिया में नहीं थी। क्लियर हो गया? पैसेज सबको समझ में आ गया? आप लोग भी पैसेज देख लेना, इजी पैसेज है, आजकल ऐसे ही पेपर आते हैं। अब आ जाइए क्वेश्चंस पे, देखिएगा जरा। पहला question, what is the opposite of the word disconsolate? जाहिर सी बात है एक्जुबरेंट। क्या होगा जी? एक्जुबरेंट। देखो डिवास्टेटेड मींस डिप्रेस्ड, हताश, निराश, डिमोरलाइज्ड नहीं होगा। बोलो, सिनोनिम्स होगा इसका ना। हिलारियस मीन्स वेरी फनी, मस्त मौला, ये भी नहीं होगा क्योंकि हिलारियस तो नेचर हो गया व्यक्ति का ना। Hilarious means very funny. Exuberant का मतलब होता है full of energy and happiness, full of energy and happiness, ये इसका आंसर होगा, ठीक है। एंड सोम्बर, ठीक है, सोम्बर, सोम्बर मीन्स भद्दा, कुरूप, डल इन कलर, जिसमें बहुत लाइट ना हो, कलर ना हो, उसको सोम्बर कहते हैं, ठीक है। इसका प्रयोग हम लोग ना सैड एंड सीरियस के लिए भी करते हैं, ठीक है। तो ये सिनोनिम्स होगा डिस्काउंट। इसका एक मतलब क्या होता है? सैड एंड सीरियस, तो ये तो सिनोनिम्स हो गया उसका ना। इसका एक और मतलब होता है डल इन कलर, जिसमें चमक ना हो, बहुत डल रंग हो, उसको भी क्या कहते हैं? सोम्बर। क्लियर? हाँ, चलिए अब देखिए, नोट करो जल्दी जल्दी, कर लिया भाई? आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा और जो समस्या होगी जरूर अपना बताइएगा। David would drop in for a short visit and leave as a sign on grandmama's porch if she was not at home. ये क्या था? चंक ऑफ डर्ट। इसमें कुछ सोचने की बात है क्या? इजीएस्ट सवाल है, क्या होगा? चंक ऑफ डर्ट। बोले, देखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट, ग्रैंड मतलब grandmother use to be, ठीक है, rich in Italy but poor in United States, नहीं होगा, नहीं होगा ना जी, हाँ गलत है, नहीं होगा। In the United States but in now in Italy ना, poor earlier but became rich later on, rich earlier but poor now, क्या होगा? Poor earlier but became rich later on, है ना, यही इसका आंसर होगा। बोलो जी, पहले गरीब थी बाद में अमीर हो गई। क्लियर है ना? देखना जरा। Next one, grandmother enjoyed a good and healthy, यही होगा ना जी, हाँ, गुड एंड हेल्दी लाइफ, मस्त और मगन लाइफ जी, ठीक है। और पच्चीसवां question, grandmother's death made everyone sad including David. सबको दुखी किया, डेविड को भी दुखी किया, है ना, सब दुखी थे। तो साहब ये पच्चीस सवाल थे, और कैमरे के सामने सॉल्व करने का ये मेरा पहला प्रयास था। तो मेरे जो ऑफलाइन विद्यार्थी हैं वो तो समझ रहे हैं, जो ऑनलाइन मेरे साथी हैं वो भी ज़रा कोशिश करेंगे and it will get better and better with the passage of time, ये प्रॉमिस है। अगर आप इसका आनंद लेना चाहते हैं तो पहला काम तो आप ये करिए कि मैंने कहा था टेलीग्राम चैनल से जुड़िए, वहाँ मैसेज करिए, अपना नाम और शहर का नाम भेजिए, तो फिर मैं अगले संडे से आपको सैटरडे के दिन ये टेस्ट पेपर भेज दिया करूंगा, जिसको आप सॉल्व करके बैठें तो आप भी मेरे ऑफलाइन विद्यार्थियों की तरह आनंद ले सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में फिर से एक नए टेस्ट पेपर के साथ। Thank you.